नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल के अंदर आपका स्वागत है। दोस्तों, कड़ी मेहनत का किसी प्रकार का तोड़ नहीं है, इस प्रकार का आपने बात जरूर सुना होगा। लेकिन दोस्तों आज का समय इसका बहुत विपरीत है और आज के समय जिसने दोस्तों आपने देखा होगा, जिन लोगों के पास धन नहीं होता और आपको भी लगता है कि इन्होंने इतना मेहनत भी नहीं किया होगा, लेकिन इसके बाद इनके पास धन कैसे आया, ऐसे सवाल आपके दिमाग में बहुत ज्यादा आते होंगे। तो दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं कि दोस्तों मेहनत के साथ अगर व्यक्ति इन उपायों को करता है तो दोस्तों उसे दोगुना लाभ प्राप्त होता है। अगर केवल आप मेहनत ही करते हैं तो दोस्तों आपको, आपसे जो बुद्धिमान लोग होते हैं वह आपका धन खींच लेते हैं। तो दोस्तों आप आपको हनुमान जी के ऐसे उपाय बताएंगे आज, जिसे अगर आप कर लेते हैं तो दोस्तों निश्चित तौर पर आपके जीवन के अंदर तरक्की देखने को मिलेगी। दोस्तों हनुमान जी इस कलयुग के साक्षात जागृत देवता हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपकी किस्मत चमके, हनुमान जी आपके काम को करें, तो इन उपायों को आपको जरूर करना चाहिए। तो बात करते हैं पहले उपाय की। दोस्तों अगर आपका कोई बड़ा काम है जो बहुत देखने के अंदर भी बड़ा है और करने के अंदर आपको बहुत ज्यादा एफर्ट लगाना पड़ेगा और हो सकता है कि आपसे इम्पॉसिबल हो, आप चाहते हैं किसी प्रकार की बाहरी शक्ति इस काम के अंदर आपकी मदद करे, तो दोस्तों आप क्या करें कि हनुमान जी के मंदिर जाएं और हनुमान जी को मीठे पान का बीड़ा हनुमान जी को जरूर चढ़ाना चाहिए। अगर आप लगातार 11 बार प्रत्येक मंगलवार को इस तरह से आपको 11 मंगलवार तक आप हनुमान जी को पान का वह बीड़ा चढ़ाते हैं, इसे बीड़ा इसी तरह से बोला जाता है क्योंकि जिस प्रकार से आपने काम को करने का बीड़ा लिया है और उस काम को आपको करना है, उसी प्रकार उस बीड़े को हनुमान जी को सौंप दे। आप कहें कि हनुमान जी यह आपको मैं बीड़ा दे रहा हूं, मेरा यह काम आप स्वीकार जरूर करें। कहते हैं 11 बार दिए गए बीड़े को हनुमान जी कभी भी अस्वीकार नहीं करते हैं, उस बीड़े को तुरंत उठाते हैं। उसके बाद दोस्तों आपका चाहे काम कितना ही इम्पॉसिबल क्यों ना हो, कितनी ही इस काम के अंदर अड़चन क्यों ना हो, कितनी ज्यादा आपने मेहनत कर ली हो, लेकिन उसके बाद यह काम आपका सफल नहीं हो रहा था तो सफल हो जाएगा। हनुमान जी की असीम कृपा आपके ऊपर देखने को मिल जाएगी। दोस्तों कई बार क्या होता है कि वाहन चलाते समय आपको बहुत ज्यादा खतरा रहता है, चाहे आपका वाहन छोटा बाइक हो, मैं तो कहूंगा कि साइकिल ही क्यों ना हो, और उसके बाद किसी भी प्रकार का वाहन हो, वाहन चलाते समय आपको दुर्घटना का भय रहता है। आपने लाख गुना प्रयत्न कर लिया, उसके बाद भी आपके जीवन के अंदर शांति नहीं है, आपको हमेशा मृत्यु का भय, दुर्घटना का भय सताता है। तो हनुमान जी के मंदिर जाएं, हनुमान जी का जो सिंदूर रहता है हनुमान जी के चरणों के अंदर, उस सिंदूर को लेकर आए और आप अपने वाहन के ऊपर आपको ओम और स्वास्तिक का चिन्ह बना देना चाहिए। दोस्तों संभावित दुर्घटनाएं समाप्त हो जाएगी और आपको आपकी दुर्घटना देखने को नहीं मिलेगी। चाहे कैसा भी आपका वाहन हो, हनुमान जी के चरणों के सिंदूर का एक स्वास्तिक आप जरूर अपने वाहन के ऊपर बनाएं। आप देखेंगे कि उस वाहन को कभी भी दुर्घटना का शिकार नहीं होना पड़ता है। दोस्तों, अगली चीज की बात करें तो दोस्तों हो सकता है कई बार क्या होता है कि हमारे काम बहुत ज़्यादा बिगड़ जाते हैं, हम प्रयास करते हैं लेकिन काम नहीं बनते हैं। और कई बार क्या होता है दोस्तों, किसी व्यक्ति के साथ लड़ाई झगड़ा भी हमारे कामों के अंदर बाधक होता है। तो आप क्या करें, हनुमान जी के मंदिर के अंदर जाएं, मंगलवार या शनिवार के दिन जाएं और हनुमान जी को गुड़ और चने का भोग लगाएं। दोस्तों गुड़ आपको मंगलता, मंगल ग्रह के दोष होते हैं। अब मंगल ग्रह के दोषों से या आपकी कुंडली के अंदर निम्न मंगल दोष होते हैं तो उनसे मुक्ति प्रदान करवाता है वह गुड़। और साथ ही साथ चना दोस्तों भगवान विष्णु का भी प्रिय माना जाता है और साथ ही साथ इस चने के माध्यम से दोस्तों आपकी गुरु ग्रह की दशा भी मजबूत रहती है। तब आप गुड़ और चने का भोग लगाते हैं तो मंगल और गुरु ग्रह जब दोनों मजबूत रह जाएंगे तो समझ लीजिए कि आपके काम आसानी से बन जाएंगे, आपको किसी भी प्रकार की समस्या देखने को नहीं मिलेगी। उसके बाद दोस्तों आपका वह काम आसानी से बनता है, उन कामों के अंदर आपको अड़चन या किसी प्रकार की असमता देखने को नहीं मिलती है। दोस्तों इसी तरह अगला उपाय है जो हनुमान जी का विशेष उपाय है। दोस्तों आप कोई बड़ा काम करना चाहते हैं, अपने जीवन के अंदर बड़ा बनना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि वह काम हो, लेकिन अब वही बात, आपके पास न तो संसाधन है, न आपके पास उस काम को करने की योग्यता है, आप नहीं जानते कि वह काम कैसे होगा, लेकिन आपको करना ही है। अगर आपने उस काम को ठान लिया है तो प्रत्येक सुबह उठते ही आपको हनुमान चालीसा का एक बार पाठ करने का नियम बना लेना चाहिए। निश्चित तौर पर वह आपका काम बनता है। क्या करें, सुबह जल्दी उठें, स्नान आदि करने के बाद उत्तर दिशा की तरफ मुख करके बैठ जाएं। उत्तर दिशा की तरफ हनुमान जी जरूर विचरण करते हैं सुबह के समय, मतलब आप उत्तर दिशा की तरफ मुख करके बैठ जाएं और अपने समक्ष आप हनुमान जी की तस्वीर रखें, आप हनुमान जी की तस्वीर को पुष्प आदि चढ़ाएं और उसके बाद एक दीपक जलाएं और दीपक जलाकर आप लाल आसन पर बैठ जाएं, अपने पास किसी भी प्रकार की चमड़े की चीज नहीं रखें और उसके बाद आप एक बार हनुमान चालीसा का पाठ पढ़ लें। और दोस्तों हनुमान चालीसा का पाठ पढ़ते समय आप अपने साथ किसी प्रकार का चावल, किसी प्रकार का आपको अनाज जरूर रखना है, इस अनाज की भी योग्यता है, इसीलिए हम आपको बोल रहे हैं। अब जैसे ही एक चौपाई पढ़ें, आप अपने उस जो आपने पास में अनाज रखा है अपने मुट्ठी के अंदर लें और उसके ऊपर फूंक मार दें। ऐसे करते हुए जब हनुमान चालीसा की 40 चौपाई पढ़ते हैं तो 40 बार उस अनाज के अंदर आपको फूंक मारनी है। और दोस्तों ऐसा करने से जो आपकी तमाम जो हनुमान चालीसा की शक्ति रहती है उस अनाज के अंदर आ जाती है। आप दोस्तों उस अनाज को, कैसा भी अनाज है, आप उबाल कर उस अनाज को किसी चीज के साथ, चाहे मीठा हो या तीखा हो, किसी भी चीज के साथ उस अनाज को उबाल कर आप लें और उसे आप ग्रहण कर लें। दोस्तों आप देखेंगे हनुमान चालीसा का यह उपाय आपके उन सारे असंभव कार्यों को बनाने के अंदर आपकी मदद करता है। जो काम आपके नहीं बनते थे वह बनने लगते हैं। हनुमान चालीसा का ऐसा ही उपाय है। बस लगातार आप इक्यावन दिन इस बार इस उपाय को कर लेते हैं। इक्यावन दिन अगर आपका कोई दिन छूट जाता है तो अगले दिन को आप काउंट कर लें। ऐसा करते हुए इक्यावन दिन का लगातार आपको हनुमान चालीसा का जाप आपकी संपूर्ण बाधाओं का निवारण करता है, आपके ऐसे काम बनाता है जो आप सोच नहीं सकते। आपके पास साधन नहीं थे लेकिन आपके काम बन जाते हैं। दोस्तों, अगर आपके विशेष उपाय है और विशेष आप कोई मनोकामना पूर्ति करना चाहते हैं तो हनुमान जी को आप लंगोट जरूर चढ़ाएं। लंगोट हनुमान जी को जो कमर के नीचे की तरफ बांधी जाती है उसे लंगोट कहा जाता है और हनुमान जी को लंगोट चढ़ाना समझ लीजिए कि आपके अंतिम एफर्ट है और निश्चित तौर पर ऐसा करने से हनुमान जी आपसे प्रसन्न भी होंगे। तो आप हनुमान जी के मंदिर जाएं, पुजारी जी से कहें कि आज की लंगोट मेरी तरफ से, और विशेष तौर से मंगलवार या शनिवार की तरफ से अगर आप हनुमान जी को लंगोट चढ़ाते हैं तो दोस्तों सिर्फ सिर्फ आपको सौ डेढ़ सौ रुपए का खर्च आता है। लेकिन अगर आपने हनुमान जी को लंगोट चढ़ाई और हनुमान जी आपके इस उपाय से प्रसन्न हो गए तो दोस्तों आपके वारे न्यारे हो जाएंगे। सात पीढ़ी तक धन की कमी नहीं होती है, बस मात्र इस उपाय को करने से। इसी वजह से कहा जाता है कि अगर आप मेहनत करेंगे तो केवल मजदूर की तरह रहेंगे, लेकिन मेहनत के साथ अब दिमाग से, अब भक्ति से, आप अपने एफर्ट से द्वारा कोई काम करते हैं तो दोस्तों उसके अंदर तरक्की होती है। इसीलिए आपको चारों दिशाओं के अंदर ध्यान रखते हुए काम करना चाहिए। निश्चित तौर पर भगवान का आशीर्वाद देखने को मिलेगा। माता लक्ष्मी सदैव आपके घर परिवार को और आपको मालामाल बनाने का काम करती है। अगर हनुमान जी के निमित्त इन उपायों को आपने कर लिया तो उम्मीद है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। ऐसी अन्य जानकारी देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।